उंगलियां चाटते रह जाओगे, गारंटी है मेरी, जब ये रेसिपी आप ट्राई करोगे। आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ एकदम स्ट्रीट स्टाइल रेसिपी pavbhaji की। देखते ही बनाने का मन हंड्रेड परसेंट करने वाला है। साथ ही में मसाला पाव जो मुंह में जाते ही घुल जाएगा वो भी हम आज बनाएंगे और एक स्पेशल चटनी। तो चलिए let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए आज बनाते हैं pavbhaji जो सभी को पसंद आती है। एकदम स्ट्रीट स्टाइल रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए हम ले लेंगे यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च, पंद्रह से बीस कश्मीरी लाल मिर्च ले ले और सीज़र की हेल्प से इसके ऊपर की डंडी और अंदर के जो बीज है वो आप निकाल लें। हमें बीज इसके बिल्कुल भी नहीं चाहिए। देखिए सारे सीड को निकाल लिया है मैंने। अब मैं गर्म पानी ले रही हूँ और इसे एक बार वॉश करेंगे ताकि इस पर जो भी डर्ट वगैरह धूल मिट्टी लगी हो सूखने के टाइम पे वो सारी निकल जाए। तो इस पानी को निकाल लेती हूँ। अब गर्म पानी में ही हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए सोक करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और बाद में आगे की प्रोसेस देखते हैं। चलिए तब तक हम ले लेंगे यहाँ आधा कप लहसुन और इसको अब हम मिक्सी जार में ऐड कर लेते हैं। साथ ही में मैं थोड़ा सा गर्म पानी यहाँ ऐड कर रही हूँ और इसको पीस कर इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए हमारा जो लहसुन का पेस्ट है वो बनके रेडी है फ्रेंड्स। इसी तरह से स्ट्रीट स्टाइल बनता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिए ये रेसिपी। तो इसे एक बोल में निकाल लिया है। सेम उसी मिक्सी जार में मैंने आठ से दस हरी मिर्च ले ली है। इसे पल्स मोड पे हम पीस लेंगे, यानी इसका पेस्ट नहीं चाहिए, बिना पानी के आपको इसको पीसना है। इस तरह से दरदरा टेक्सचर वाला हमें ये मिर्च का पेस्ट चाहिए। अब जो हमने लाल मिर्च भिगोई थी, कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती फ्रेंड्स, बस कलर के लिए हम इसे कर रहे हैं। तो इसको भी मिक्सी जार में डाल के पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसको पीसे तो बढ़िया सी हमारी ये जो कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट है वो बन के रेडी है। ये पेस्ट आप बना के रख सकते हैं, कोई भी रेसिपी में आप इंक्लूड करेंगे ना, रेसिपी का कलर तो एनहेंस होगा ही, साथ ही में टेस्ट भी एकदम बढ़िया लगेगा। तो यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च का पेस्ट रेडी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ कढ़ाई में दो चम्मच बटर ले लिया है, साथ ही में दो चम्मच ऑयल भी डालेंगे ताकि बटर जले नहीं। आप पैन का भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच जीरा ऐड किया है और जो हमने मिर्च को कूटी थी वो डालेंगे एक चम्मच। तीन चम्मच के करीब मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट डाल रही हूँ और तीन चम्मच के करीब ही मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन का पेस्ट। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसे अब हम मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से इसे पकाएंगे सिर्फ दो मिनट के लिए, बिल्कुल भी छोड़िएगा नहीं, ऑयल छूटने तक इसे पकाना है।
अब इसमें डालेंगे चार कटे हुए ऑनियन। ऑनियन को फाइन चॉप कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। ऑनियन को जल्दी से कैरमलाइज करने के लिए, पकाने के लिए आपको टिप याद ही होगी, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसको पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए ऑनियन भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब इसमें डालूंगी मैं एक चौथाई कप के करीब कैप्सिकम, जिसे मैंने फाइन चॉप किया है। दो मिनट के लिए इसे भी पका लेंगे। स्टर करते जाना है, मीडियम फ्लेम आपको रखनी है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी आधा बीट रूट, कद्दूकस करके यानी ग्रेट करके ही आपको डालना है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटो की प्यूरी। तो यहाँ चार टमाटो मैंने लिए थे मीडियम साइज़ के और इसको अब हम पकाएंगे एकदम अच्छी तरह से तीन से चार मिनट के लिए, ताकि सब आपस में मिल जाए। अब इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए वेजिटेबल। सबसे पहले मैं मटर ऐड कर रही हूँ। इसके बाद एक कप कॉलीफ्लावर ऐड किया है, दो मैंने गाजर ले लिए हैं, एक कप बॉईल आलू डाल दिए हैं। आ, मिर्ची का जो पेस्ट हमने बनाया था वो ऐड कर लूँगी। कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट भी इसमें ऐड करेंगे और लहसुन का पेस्ट भी ऐड करेंगे। वेजिटेबल्स आपको सारी अलग अलग बॉईल करनी है, तभी इसका टेस्ट एकदम अच्छा आएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे pavbhaji masala, तीन से चार चम्मच होममेड pavbhaji masala है। नमक डाल दे स्वाद अनुसार, धनिया का पाउडर डालेंगे दो चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और कसूरी मेथी आप ऐड करें और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से आपको मैश करते जाना है सारे वेजिटेबल्स को। अब आपको थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेना है और अब बारी है घोटने की। जी हाँ फ्रेंड्स, इस तरह से मैशर से आप इसको करते जाएं। अगर आप इसे पैन में बनाएंगे तो ज़्यादा आसानी होगी फ्रेंड्स। और मैं डाल रही हूँ इसमें गर्म पानी। अब गर्म पानी आपको तीन से चार बार बैचेस में डालना होगा और ये प्रोसेस आपको करना होगा दस से बारह मिनट के लिए, तभी आपकी pavbhaji एकदम परफेक्ट बनेगी। जो स्ट्रीट स्टाइल का टेस्ट होता है वो आएगा। वो घोट घोट के ही बनाते हैं, कोई ब्लेंडर कोई मिक्सी का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ pavbhaji को मैं दूसरे फ्लेम पे रख लेती हूँ। अब इसके साथ जो सर्व की जाती है मुंबई में स्ट्रीट स्टाइल में जो चटनी है वो हम बनाते हैं। तो बटर ले लिया है, इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट ऐड कर लेंगे, लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, आधा चम्मच के करीब कच्चा जीरा ऐड कर लेंगे, थोड़ा सा हम डालेंगे गरम मसाला और pavbhaji masala ऐड करें और इसे मिक्स करें। ये चटनी पंद्रह बीस दिन के लिए भी आप स्टोर करके रख सकते हैं। अब डाल देंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार और इसे पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए कि इसमें जो ऑयल है वो रिलीज़ हो जाए। तो देख सकते हैं ऑयल रिलीज़ होने लग गया है और टेक्सचर देखिए। इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब लेमन जूस, जो इसको प्रिजर्व करेगा और इसका टेस्ट भी एनहेंस करेगा। तो हमारी ये जो स्पाइसी चटनी है वो रेडी है। ऐसे भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। बस इसे ठंडा होने के बाद स्टोर करके रखें फ्रिज में। चलिए हमारे pavbhaji पे फिर से आ जाते हैं और pavbhaji हमारी बन चुकी है। इसमें ये थोड़ी सी चटनी ऐड कर रही हूँ, साथ ही में बटर ऐड करेंगे। pavbhaji और बटर का जो कॉम्बिनेशन है वो हम नहीं अवॉइड कर सकते, हम स्किप कर ही नहीं सकते। तो देखिए हमारी जो pavbhaji है वो बनके रेडी है। लास्ट में हम इसमें डालेंगे कटे हुए धनिया और इसके बिना तो मेरी हर रेसिपी अधूरी है। इसके बाद हम डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब लेमन जूस और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट और इसे पकने देंगे और दैट्स इट, हमारी जो स्ट्रीट स्टाइल pavbhaji है वो बनके रेडी है। अब चलिए बनाते हैं इसके साथ सर्व किए जाने वाला मसाला पाव। तो पैन पे मैंने ले लिया है बटर और जो अभी हमने चटनी बनाई थी वही हम डालेंगे दो चम्मच के करीब और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। लो फ्लेम पे ही आपको ये प्रोसेस करना है। इसमें डालेंगे हरा धनिया, इससे टेस्ट तो बढ़ता ही है, एक फ्रेशनेस भी आती है, लुकिंग वाइज भी बहुत बढ़िया दिखता है। पाव को बीच से कट कर लिया है और इस मसाले पे रख लेंगे और पाव को बेसिकली इस मसाले में लपेट लेना है एकदम अच्छी तरह से, ऊपर नीचे सारी जगह ये मसाला लग जाना चाहिए। तो अच्छी क्वांटिटी में आपको बटर लेना होगा, मसाला डालें और ये मसाला पाव आप ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। तो चलिए फटाफट इस गर्मा गर्म मसाला पाव को सर्व कर लेते हैं। गर्मा गर्म खाने का मज़ा ही आ जाता है। लेमन स्लाइसेस, चॉप्ड ऑनियन, कुछ सलाद और ये चटनी ज़रूर सर्व करें, जिसको स्पाइसी पसंद है वो चटनी ऐड करके एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स, ये जो pavbhaji है एकदम स्ट्रीट स्टाइल घर पे बनने वाली है। बस थोड़े से मसाले के वेरिएशन करने से ही, कोई स्पेशल इंग्रेडिएंट आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुंबई में जुहू चौपाटी की आपने pavbhaji खाई है, बस वही फ्लेवर आपको आपके घर पे मिलने वाला है। तो ट्राई करें और आपके फीडबैक दें। गर्मा गर्म ये वाली रेसिपी आप एंजॉय करें और आगे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं इसके लिए भी कमेंट करें। चलिए मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने, आप भी बनाएं और आपके फीडबैक देना ना भूलें। Like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.